फिरसी एक बार फोटा कामया पंजाबी का पवित्र पूनिया पर गुसा पवित्र पूनिया को ट्विटर पर सुनाई काफी खरी खोटी आखिर क्या कहा कामया नहीं चलिए जानते हैं बिग बॉस की एक्स कंटेस्टेंट रह चुके टीवी सीरिल आक्ट्रस कामया पंजाबी सोशल मीडिया पर खूब एक्टिव रहती हैं वो बिग बॉस को भी रोजाना बेहत तालेंता से देखती हैं और अपने बयानों को खुल कर सामने रखती हैं कामया पंजाबी बिग बॉस में कविता कौशिक की एंटर को लेकर खास एक्साइटेट थी और वो उन्हीं जम कर सपोर्ट करती है वहीं कविता कौशिक से पंगा मोल लेने के बाद अब जास खान उनकी दोस्त कामया पंजाबी के निशाने पर भी आ गए है इतना ही नहीं पवित्रपुनिया को भी कामया पंजाबी खास पसंद नहीं करती है और उनकी बातों को टूइट कर उनका विरोध दर्जज करती रहती है बीते दिन के एपिसोट को देखने के बाद एक बार फिर से पवित्रपुनिया की क्लास लगाती हूई नजराई कामया पंजाबी कामया पंजाबी ने टूइट कर लिखा प्लीज पवित्रपूनिया प्लीज हमें बक्षो और औरत औरत की नार्व को बोलना बंद करो इतना ही नहीं अपने दूसरे टूइट में काम्या ने कहा कि वैसे एक बात बताओ एक औरत होकर दूसरी औरत के कप्रों की इज़त नहीं करते इस लाइन के कितने पैसे मिलेंगे तो वहीं काम्या ने अपना गुसा एजास खान पर भी निकाला काम्या पंजाबी ने एजास खान के मज़े लेते हुए का उफ बिग बॉस इतना मुश्कल टास्क आपने एजास खान को दे दिया तबादले का हम सोच भी नहीं सकते कि वो क्या फैसला लेंगे इसके आगी क को वहां से निकाला और आपने उसे वहीं भीज दिया ओ गया अब प्लीज रो ये मत ये सब मत कीजिए इसे के साथ बताते चले जिन्हें जानकारी नहीं है उन्हें बता दे कि तबादले के टास्क में एजास खान ने सभी रेड जोन के लोगों को बहार निकालने में मदद कर ग्रीन जोन के चार सदस्यों को रेड जोन में भेज दिया इसमें निशानत मलका निकवता कौशिक रुपी नादला एक जासमीन बसीन है एजास खान के इस फैसले से कई दर्शकों को जटका लगा है काम्या पंजाबी की बातों से आप कितने सहमत है आप हमारे कॉमेंट बॉक्स में जरूर बताएं टेलिविजिन के लेटेस्ट अबडेट्स और शटपटी गॉसिप्स को जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले